आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। नेगेटिविटी पे मैं एक लेक्चर ले चुका हूं, लेकिन वो बहुत लंबा था। ये मैं शॉर्ट में आपको समझाऊंगा क्योंकि कुछ ज़्यादा ही नेगेटिविटी हो गई है, बहुत लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। ये हमारा चैनल है यार, इसको ज़रूर सब्सक्राइब करो, एक सेकंड लगेगा, बेल आइकन दबाओ, सब्सक्राइब करो। कर नहीं रहे हो और सब्सक्राइब, ग्रोथ जो है वो थोड़ी रुक सी गई है, ऐसा मत करो। जैसे आपने जनवरी फरवरी में ग्रोथ दी थी वैसे ही करो, फैमिली को आगे बढ़ाओ और हमारे साथ जुड़ो। बहुत जल्द हम मर्चेंडाइज लॉन्च करने वाले हैं, अप्रैल से आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, मुझे फॉलो करो, डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक है। सबसे पहले तो यार देखो, थॉट्स, आपका माइंड मंकी माइंड है। आ, जैसे मैं आपको बताता हूँ कि अभी आर आर बी का आर आर बी के मार्क्स आ गए हैं, ठीक है, और आर आर बी के मार्क्स आ गए हैं तो मेरी एक दोस्त हैं, वो बहुत परेशान है अपने आर आर बी को मार्क्स अपने आर आर बी के मार्क्स को लेके, डिस्पाइट कि उनके सत्रह अट्ठारह मार्क्स ज़्यादा आ रहे हैं कट ऑफ से। कट ऑफ सत्तर गया है और मार्क्स आ रहे हैं अट्ठासी, तो उनके अच्छे खासे चांसेस है सिलेक्ट होने में, लेकिन उसके बावजूद उनको लग रहा है कि मेरा नहीं होगा। दोस्तों ये ना, ये चीज़ हानिकारक है, ये आपको नुकसान करेगी। ऐसे नुकसान करेगी, कुछ चीज़ों पे आपका कंट्रोल नहीं होता है, तो उन चीज़ों पे परेशान होना छोड़ दीजिए जिनको आप कंट्रोल नहीं कर सकते। मैं भागवत गीता पे कल मैंने कर्म का सिद्धांत बताया था, उसकी मेन सीख यही है कि आप कर्म से ऊपर उठ जाओ। आप क्यों इतना परेशान हो रहे हो, आप छोड़ दो, जो आपने कर दिया बहुत बढ़िया है। और आपको बताओ, जैसा सोचते हो वैसा होने भी लगता है, तो जस्ट लीव it. ये चीज आप नहीं कर सकते। तो इसी तरीके से आपको अपने थॉट्स को एक्नॉलेज करना पड़ेगा। आपका मंकी माइंड होता है, जब आप मेडिटेट करते हैं तो बोलते हैं कि बस देखो आपका माइंड किधर भाग रहा है। आप एक एकदम एक ऑब्जर्वर हो, जैसे आप मूवी देखते हो ना, वैसे ही आप अपने थॉट्स को दूर, माइंड में ही अपने आप को दूर बैठा लो और देखो आप कहां कहां भाग रहे हैं। अपने आप वो थॉट्स जो है वो शांत हो जाएंगे। तो अपने थॉट्स को एक्नॉलेज करो। हर दिन लाखों लाखों थॉट्स आते हैं, एक्नॉलेज सारे थॉट्स को नहीं, और इंपॉर्टेंट थॉट्स देखो, यही आपका जो आपके थॉट्स बहुत बढ़िया हैं, जो प्रोडक्टिव हैं, उनको आप एक्नॉलेज करो, और जो बहुत अच्छे नहीं हैं उनको मत करो, उनको छोड़ दो। नेगेटिव थॉट से बिल्कुल दूर रहो। अब ये कैसे होगा, धीमे धीमे अपने माइंड को प्रोग्राम करो, मेडिटेट करो, ध्यान लगाओ। और इसमें होता क्या है कि देखो, अब जैसा कि मैंने बताया कि सत्रह मार्क्स ज्यादा आ रहे हैं, बट ये एक नेगेटिव माइंडसेट है। आप इसको ऐसे भी देख सकते थे ना कि सत्रह मार्क्स ज्यादा आ रहे हैं, क्या बात है। तो वही है ना कि गिलास आधा एम्प्टी है कि आधा भरा है। आप एकदम इसको टेस्ट कर लो, कोई भी सिचुएशन हो, अगर आप उसको नेगेटिव पॉइंट निकालोगे, कुछ भी अच्छा हो रहा है तो आप हाईली नेगेटिव इंसान हो, और अगर आप पॉजिटिव निकालोगे तो आप बहुत ज्यादा पॉजिटिव हो, और पॉजिटिव वाले ही आगे बढ़ते हैं, ये सच है। पॉजिटिविटी नेगेटिव वाले भी बढ़ जाएंगे, लेकिन वो हमेशा परेशान रहेंगे। Satisfaction is very much needed. तो आप इतना सोचो कि सांसें चल रही हैं, कितनी भी खराब सिचुएशन हो जाएगी आपकी सांसें चलेंगी, और ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप सॉल्व ना कर सको। आपके इर्द गिर्द जितनी भी प्रॉब्लम्स है वो उसका सबका सोल्यूशन है। और अगर कोई आपको बहुत चीज परेशान कर रही है तो उसे दूर हो जाओ, हट जाओ, छोड़ दो उसे। अगर आपकी माइंड और आपका जो बॉडी पे असर पड़ रहा है, इतनी कौन सी बड़ी प्रॉब्लम है।
और इसके बहुत ज्यादा तरीके हैं। डिटैच योरसेल्फ। जैसे रिलेशनशिप में जब कई कभी जब आपका ब्रेकअप होता है, बहुत मुश्किल होता है, वो सबसे मुश्किल होता है लाइफ में ब्रेकअप से डील करना। जब आप किसी अपने चहेते को खो देते हो या रिलेशनशिप में चीटिंग होती है, अरे तो उसका सबसे अच्छा तरीका है डिटैच कर लो पूरी तरीके से। नंबर ब्लॉक कर दो, फोटोज हटा दो, सोशल मीडिया पे फॉलो कर दो, बिल्कुल हटा दो, दूर चले जाओ एकदम, आना ही नहीं है वापस। फोटोज है वो भी डिलीट कर दो, जो भी आपके पास है गिफ्ट है वो किसी और को दे दो, मतलब किसी को नहीं लेकिन अपने दोस्त दोस्त को दे दो कि भाई तुम रखो, मुझे इसकी अभी फिलहाल जरूरत नहीं है। तो जो भी चीज आपको उस चीज की याद दिला रही है जिसे आप बहुत अटैच थे और जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, आप उसे दूर हो जाओ। Detach yourself, positive thoughts लाओ। क्या पता ये अच्छा हो। जब अभी आपकी नहीं पट रही है तो इसकी क्या गारंटी है जब आप साथ रहेंगे तब पटेगी। तो कभी कभी दूर हो जाना ही अच्छा होता है। तो हमेशा ग्लास को माइंडसेट ऐसा होना चाहिए कि हर एक नेगेटिव चीज में आप पॉजिटिव निकालो। ये बड़ा मुश्किल काम है, इतना आसान नहीं होता है। इसके लिए प्रैक्टिस की जरूरत है और थोड़ा शांत रहने की भी। शांत मन से इंसान सारे सोल्यूशन देख लेता। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अक्सर क्या करते हैं ना कि हम बहुत जजमेंटल हो जाते हैं, ये बहुत बहुत बड़ी नेगेटिविटी इसी से आती है। हम अपने आप को कंपेयर करने लगते हैं, हम सोशल मीडिया पे देखते हैं अरे वो बहुत बहुत बढ़िया है, या हम किसी को जज करने लगते हैं। आप दूसरों को जब जज करते हो ना तो आपके लिए खतरनाक होता है, उसको कोई फर्क नहीं, पीठ पीछे ही बुराई होती है। और जब आप दूसरों को जज कर रहे हो, उसकी बुराई करें, थोड़ा बहुत पंचायत तो जरूरी है। अब पंचायत ठीक है, होती है, मैं भी करता हूं, मजा आती है इसमें। देखिए थोड़ी बहुत में बहुत मजा आती है, लेकिन अब हद से ज्यादा किसी को फिजिकली let down करो वो गलत है, क्योंकि लाइफ है तो बातें तो गॉसिप्स तो होंगी ही होंगी। लेकिन अगर आप बहुत ज्यादा और कोई डिस्ट्रक्टिव बातें, खतरनाक बातें कर रहे हो, या कुछ ऐसा प्रे कर रहे हो, या किसी को आप जज कर रहे हो, तो वो बहुत खतरनाक है। इससे आपकी ही पर्सनैलिटी को हानि होती है और आप नेगेटिव होती जाते हैं। तो जजमेंटल मत हो, प्लस खुद को भी जजमेंट खुद को भी जज मत करो, दूसरों को भी जज मत करो, खुद को भी जज मत करो। खुद को मत सोचो कि यार मैं ऐसा हूं, लोग मेरा मजाक उड़ा रहे तो क्या मैं ऐसा हूं? बिल्कुल नहीं हूं आप ऐसे। लोग आपका इसलिए मजाक उड़ाते हैं क्योंकि वो आपकी तरह बनना चाहते हैं। Yes, this is the truth. लोग आपसे जलते हैं जो आपका मजाक उड़ा रहे हैं। हो सकता है आप उनसे बहुत ज़्यादा आगे निकल जाओ, तो इसीलिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अपने आप को, आप जैसे भी हो, आप बहुत बढ़िया हो, नेचर ने आपको बनाया है। Proud, be proud of yourself. आप जो हो उसमें आप गर्व महसूस करो कि कम से कम मेरे पास हाथ है, मेरे पास पैर है, मैं पढ़ रहा हूं, यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। तो अपने आप को भी बिल्कुल जज मत करो।
और अपने negative thoughts को बाहर आने दो। अब इसका मतलब ये नहीं कि किसी के ऊपर आप चिल्ला रहे हो या किसी को मार रहे हो, ये नहीं, यहाँ तो बहुत चिल्ला रहे हैं, नहीं नहीं ऐसा नहीं है। negative thoughts बाहर आने का मतलब ये है कि जब आपके पास negative thoughts होते हैं तो आप अपने अकेले में बड़बड़ा लो, ठीक है, अकेले में बड़बड़ा लो या किसी को बोल दो। बोलना, देखो negative thoughts को शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब आप शेयर करते हो ना तो जो आपके अंदर भरा रहता है वो निकल जाता है, बोझ हल्का हो जाता है। तो जो भी आपके आसपास बढ़िया लोग हों, एक अच्छा सपोर्ट सिस्टम बनाओ और जो बढ़िया लोग हो हैं उनसे आप शेयर करो, ये ये प्रॉब्लम है, क्या पता आपको बहुत बढ़िया सोल्यूशन मिल जाए। तो अपने negative thoughts को बाहर निकालो, गुस्से में नहीं, गुस्से में मत निकालना, शांत होके शेयर करके निकालो या खुद से ही बोल लो। अकेले में गुस्सा कर सकते हो, यस एक चीज और बता दो, अकेले में आप गुस्सा कर सकते हो, ठीक है, बिल्कुल अकेले में कैसा कैसे कर सकता है वो, और खुद सोल्यूशन भी दो। आप, आप बिल्कुल ऐसे सोचो कि अगर मान लो आप अकेले में, जैसे मैं करता हूं ये चीज, जब मैं परेशान होता हूं तो अकेले में बात करता हूं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि इससे सोल्यूशंस आते हैं। आप ये सोचो कि आप एक अलग इंसान, आप आप एक अलग हो, आप एक इंसान को एडवाइस कर रहे हो और वो इंसान आप ही हो। आप अपने आप को दो पर्सनैलिटी में डिवाइड कर लो, एक जो परेशान आप और दूसरा जो बढ़िया आप। तो जो बढ़िया परेशान आपको एडवाइस देगा वो हो, वो करो। तो अपने negative thoughts को कई बार बाहर निकालना अच्छा है। नेगेटिविटी अराउंड you, देखो सबसे इंपॉर्टेंट है, नेगेटिव लोगों को बिल्कुल साइड में कर दो, कोई चाहे वो कोई भी टॉक्सिक लोगों से बिल्कुल दूर रहो। अगर कोई खराब बोल रहा है, हर किसी को खराब बोला गया है, यहां तो प्रधानमंत्री तक को नहीं छोड़ा जाता तो हमारी क्या औकात है, महात्मा गांधी तक को नहीं छोड़ा जाता तो हमारी क्या औकात है, भगवान तक को नहीं छोड़ा जाता। तो दोस्तों लोग बुरा बोलेंगे, लेकिन आप इतना एक चीज अगर आपने समझ ली, उनके बोलने से क्या आपके ऊपर कोई फर्क पड़ रहा है? नहीं। उनके बोल, वो कह रहे हो खराब हो, क्या वाकई में हो? नहीं, वो सिर्फ बोल रहे हैं, बोल रहे, ठीक है। मैं बोलूं कि मैं उड़ सकता हूं, मेरे बोलने से हो जाएगा? नहीं, इम्पॉसिबल है। तो ज्यादा ध्यान मत दो, मुस्कुराते रहो। कोई भी खराब बोल रहा है उनको जवाब भी दे दो। जवाब देते हो ना तो मुंह बंद हो जाता है। अक्सर लोगों को लगता है मैं कुछ बन जाऊंगा तो जवाब दे दूंगा, ऐसा मत करो। अपने दांत दिखाने जरूरी है, वरना कॉन्स्टेंटली आपको लोग डिमोरलाइज करते रहेंगे। जवाब प्यार से दो, आराम से दो कि भैया आपको क्या प्रॉब्लम है, मेरी लाइफ है, वो दोबारा कभी आपसे बोलेगा ही नहीं। तो इसीलिए अपने इर्द गिर्द नेगेटिविटी हटाओ, एक प्रॉपर सपोर्ट सिस्टम डेवलप करो, दोस्तों से मिलो, ट्रैवल करो, नई नई हॉबीज सीखो, और यार दो तीन महीने में रिजल्ट आ जाएंगे और ये पॉजिटिविटी आपको बहुत आगे ले जाएगी। तो I hope आप समझे होंगे। शॉर्ट लेक्चर था नेगेटिविटी, वैसे मैंने एक लॉन्ग लेक्चर लिया है, लेकिन अब बहुत लोग लॉन्ग लेक्चर नहीं देखते, तो मैंने सोचा चलो छोटे में ही समझा देता हूँ। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.